SmartZone.
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमन और आप देख रहे हैं SmartZone। कैसे हैं सब? आज की इस वीडियो में मैं आपको top 5 best smartphones के बारे में बताऊंगा जिनकी प्राइस रेंज होगी 21,000 से लेकर 30,000 के राउंड अबाउट। इनमें से कुछ गेमिंग के लिहाज से अच्छे होंगे, कुछ डिस्प्ले के लिहाज से अच्छे होंगे। तो मैं चाहता हूं अगर आप मार्केट जाएं तो एक perfect value for money device buy करें। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अगर पहली डिवाइस की बात करें तो अगर आपका बजट 21 या 22 हज़ार के राउंड बोर्ड हैं तो अगर आप गेमिंग के मज़े करने हैं तो फिर मैं आपको रिकमेंड करूंगा इन्फिनिक्स हॉट 10। इन्फिनिक्स हॉट 10 के दो वेरिएंट Pakistan में लॉन्च हुए थे, एक था चार जी बी चौंसठ जी बी और दूसरा था चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी में। इसका जो डिस्प्ले साइज़ है वो है 6.78 इंच का। इसमें जो पी पी आई डेंसिटी दी गई है वो है 264 की। और जो चिपसेट दिया गया है वो है चिपसेट हीलियो जी सेवेंटी, मतलब ये चिपसेट जो है वो एक गेमिंग चिपसेट है जो हैवी गेमर्स के लिए बनाया गया है। इसमें प्रोसेसर है ऑक्टा कोर। इसमें रेयर कैमरास दिए गए हैं जिसमें 16 एम पी और दो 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 एम दो मेगापिक्सल के दो डेप्थ सेंसर दिए गए हैं। इसमें जो फ्रंट कैमरा है वो है 8 मेगापिक्सल का। और बैटरी की बात करें तो बैटरी बहुत बड़ी बैटरी दी गई है बावन सौ एम ए एच की और 10 वाट की चार्जिंग दी गई है। इसमें जो एंड्रॉयड वर्जन है वो 10 दिया गया है। और आइए बात करते हैं पबजी ग्राफिक्स की। तो इसमें आपको मिलेंगे स्मूथ एंड बैलेंस के साथ अल्ट्रा ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे और एच डी के साथ हाई ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे। ये कैमरे के लिहाज से ये फ़ोन ज़ीरो है, लेकिन जो गेमर हैं जो हैवी गेम करना चाहते हैं मैं उनको ये डिवाइस रिकमेंड करूँगा। इसकी जो प्राइस है वो है 21,500 के करीब आपको पाकिस्तानी मार्केट में ये मिल जाएगा। दूसरी, दूसरी डिवाइस की बात करें तो अगर आपका बजट 22 या 23 हज़ार के राउंड बोर्ड हो तो आप गेमिंग के मज़े करने हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा टेक्नो पोवा। इस डिवाइस में आपको छः जी बी प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल मेमोरी मिल जाएगी और जो डिस्प्ले साइज़ होगा वो 6.8 इंच का होगा। इसमें जो चिपसेट दिया गया है वो है हीलियो जी एटी, जो कि पावरफुल गेमिंग चिपसेट है। इसमें प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाएगा क्वाड कोर 2.0 गीगाहर्ट्ज़। कैमरे की बात करें तो क्वाड रियर कैमरास दिए गए हैं 13 मेगापिक्सल और दो दो मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसर दिए गए हैं। फ्रंट कैमरा की बात करें तो इसमें 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। बैटरी की बात करें तो बहुत बड़ी बैटरी दी गई है 6000 एम ए एच की और इसके साथ आपको 18 वाट फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी।
और पबजी ग्राफिक्स की बात करें तो इसमें आपको स्मूथ बैलेंस के साथ अल्ट्रा ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे और अगेन एचडी के साथ हाई ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे। ये भी डिवाइस कैमरे के लिहाज से इतनी ख़ास नहीं है, ये डिवाइस भी हैवी गेमर्स के लिए बनाई गई है। ये आपको पाकिस्तानी मार्केट में तेईस हज़ार की प्राइस में अवेलेबल होगी। जो डिवाइस है वो उनके लिए है जो एक बड़ी बैटरी चाहते हैं और उसमें मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी अच्छा चाहते हैं, जो हैवी गेमर्स के लिए नहीं है, वो चूज़ करें पोको एम थ्री। पोको एम थ्री में दो वेरिएंट Pakistan में लॉन्च हुए थे। इसमें चार जी बी चौंसठ जी बी था और दूसरा था चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी। इसमें जो डिस्प्ले साइज़ था वो है six point five three inches का। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन आपको मिल जाएगी। इसमें जो चिप सेट दिया गया है वो है एस जी सिक्स सिक्स टू। इसमें जो प्रोसेसर दिया गया है वो है octa core two point zero giga hertz. इसमें रेयर कैमरास की बात करें तो रेयर कैमरा में आपको मिल जाएगा अड़तालीस मेगापिक्सल और दो दो मेगापिक्सल पिक्सल के दो depth sensor. Front selfie camera की बात करें तो वो मिल जाएगा आपको आठ मेगापिक्सल का और इसमें बहुत बड़ी बैटरी दी गई है छः हज़ार एम ए एच की। इसमें जो इसका जो वेट है वो एक सौ अट्ठानवे ग्राम है और इसमें एंड्रॉयड वर्जन टेन दिया गया है। ये गेमिंग के लिहाज से एक अच्छी डिवाइस नहीं है। आइए पबजी ग्राफिक्स की बात करते हैं तो इसमें आपको स्मूथ विद हाई के साथ ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे और बैलेंस विद मीडियम रेट के साथ ग्राफिक्स देखने को आपको मिल जाएंगे। ये डिवाइस कैमरे के लिहाज से और डिस्प्ले के लिहाज से अच्छी है, लेकिन गेमर्स के लिहाज से अच्छी नहीं है। इसकी जो प्राइस है पाकिस्तानी मार्केट में वो है छब्बीस हज़ार पाँच सौ। फोर्थ नंबर पर जो डिवाइस है वो तकरीबन पोको एम थ्री से मिलती जुलती है और इसके फ़ीचर्स भी पोको एम थ्री से काफ़ी मिलते जुलते हैं, लेकिन सिर्फ इसमें एक बैक कैमरे पर एक्स्ट्रा सेंसर डिज़ाइन कर दिया गया है और डिज़ाइन के लिहाज से भी ये पोको एम थ्री से काफ़ी अच्छा बना दिया गया है और ये भी डिवाइस मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस वाले यूज़र्स के लिए अच्छी है। तो इसमें आपको चार जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी मिल जाएगी। डिस्प्ले साइज़ जो है वो है six point five three inches का। गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। इसमें जो चिप चिप सेट दिया गया है वो सेम पोको एम थ्री वाला दिया गया है एस डी सिक्स सिक्स टू और प्रोसेसर जो दिया गया है वो है octa core two point zero giga hertz. इसमें रेयर कैमरास दिए गए हैं forty eight mega pixel, eight mega pixel और टू मेगा पिक्सल के और जो फ्रंट सेल्फी कैमरा दिया गया है वो है आठ मेगा पिक्सल का। इसमें भी सेम पोको एम थ्री जैसी बैटरी दी गई है छः हज़ार एम ए एच की और वेट भी इसका वन नाइन्टी एट ग्राम है। इसमें भी आपको एंड्रॉयड टेन वर्जन देखने को मिल जाएगा। तो आइए ग्राफिक पबजी ग्राफिक्स की बात करते हैं तो इसमें भी स्मूथ विद हाई के साथ ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे और बैलेंस विद मीडियम के साथ देखने को मिल जाएंगे। ये भी एक गेमिंग डिवाइस नहीं है, लेकिन इसका डिस्प्ले और लुक वाइज ये बहुत अच्छी डिवाइस है। जो एबिलिटी रखते हैं पच्चीस से तीस हज़ार के राउंड बाउंड, तो मैं उनको ये डिवाइस रिकमेंड करूँगा। और ये आपको डिवाइस पाकिस्तानी मार्केट में अट्ठाईस हज़ार के राउंड अबाउट मिल जाएगी। और फिफ्थ नंबर पर व्यूवर्स जो डिवाइस है वो डिस्प्ले लवर्स और जो वीवो लवर्स हैं उनके लिए हैं। इसका नाम है वीवो वाई फिफ्टी वन। इसमें एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है। इस डिवाइस का डिस्प्ले बहुत कमाल का है। इसमें आपको चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। इसका जो डिस्प्ले साइज़ है वो है सिक्स पॉइंट थ्री इंचज़। इसका जो चिपसेट दिया गया है वो स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव और प्रोसेसर जो है वो octa core two point zero gigahertz है। इसमें जो रेयर कैमरास की बात करें तो रेयर कैमरा में आपको अड़तालीस मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल मिल जाएंगे। फ्रंट कैमरे की बात करें तो सोलह मेगापिक्सल देखने को मिल जाएगा। बैटरी की बात करें तो बाकी फ़ोन के निस्बत इसकी बैटरी बैटरी कम है, चार हज़ार पाँच सौ एम ए एच दी गई है और इसके साथ आपको अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग भी मिल जाएगी। एंड्रॉयड वर्जन जो टेन दिया गया है। और पबजी ग्राफिक्स की बात करें इसमें तो स्मूथ विद हाई के साथ ग्राफिक्स मिलेंगे और बैलेंस विद मीडियम रेट पर ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे। ये डिस्प्ले के लिहाज से, कैमरा के लिहाज से बहुत अच्छी डिवाइस है। ये भी गेमिंग ये भी गेमर्स के लिए अच्छी डिवाइस नहीं है। अगर एक तीस हज़ार या अट्ठाईस हज़ार, उनतीस हज़ार की रेंज में आप बाय करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा वीवो वाई फिफ्टी वन। तो ये डिवाइस आपको Pakistan में उनतीस हज़ार पाँच सौ की प्राइस में अवेलेबल होगी।
तो वीवर, कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्रेस the bell icon ताकि आने वाली लेटेस्ट से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की वीडियो आपको आसानी से मिलती रहिए और देखते रहिए SmartZone।